बहर सिंग दीवाने ब्रिगेट की आनंद मुहन माथोर ने इंदौर में एक पत्रकार वारता में कहा कि मध्यप्रदेश की कमलना सरकार ने अपने जहां सीय को लागू नहीं करने का नेनले कर स्वागत योग कदम उठाया है जो सही है लेकिन सीय का कोई प्रभाव मध्यप्र बहर सरकार किसी भी कीमत पर देश में एनपी आर को लागू नहीं करे हलाकि अमारी संस्था एनपी आर सीय और एंसीयार तीनों का विरूद कर रही है और शहर में चल रहे विरूदी आंदुलन का समर्थन भी कर रही है इसी मुद्य को लेकर भगत से ही दीवाने लेकिन सेंसर में आपसे यह नहीं पुछेगा कि इसके प्रमान ना हो और दूसरा जो है यह कहीं बोर्ड पर यह नहीं लाएगा कि आपक भी किसी को है क्या संसर में लेकिन एंड बी आर में जो सबसे खरार बात यह हो रही है जो कि बहुत देंजरस बात खतरनाक बात है एक बात तो यह जो लेवलों करें अच्कारी हैं जो निमनिस्टर के लोग हैं वो आपके यहां आएए आपसे पूछेंगे कि आपका ये मकान नया है, कुरहना है, कितने साल पहले बना है, इसमें कौन रहता था पहले, इसमें कौन कौन मर गया, इसमें जिंदा है. यह सारी जानकारी जो है आप देखे किस तरह से पहले तो मगान की जानकारी आपके होगी उसके बाद में आपके दूसरी जानकारी होगी तो यह जानकारी पूरी जानकारी लेने के बाद वो जानकारी ले लेगा और फिर उसको अगर संतोश होगा सरकार ने जनसंख्या सेंसस कानून 1948 की कारवाही शुरू करती जो हर दस वर्ष में होती है इसी कारवाही से बड़ा भ्रम फैल रहा है जानकारी जनसंख्या एक्ट 1948 में 2021 के लिए ली जा रही है जनसंख्या नियम 2003 में ये भीद समझ में आना मुश्किल है अथा कवलनाज सरकार से आग रहे है कि मत्प्रदेश में नियम 2003 लागू नहीं करे जनसंख्या एक्ट 1948 की कारवाई समय पर हो जनगरना 2021 में की जाएगी ना कि 2020 में एक तो शर्नार्थी के कटीगरी हो गई और एक गुसपैची कटेगरी हो गई शर्नार्थी वो जो अधर जन मुस्लिम्स आएगे वो शर्नार्थी हो गए और यह लोग सब गुसपैची हो गए तो उसका प्रभाव तो मध्य प्रदेश में और अन्य राज्यों में नहीं पड़ रहा है रील इंविगर्ट स्ट्रीट कटके उनको सिटिजिशिप देंगे और इन लोहों को हमीद देंगे यह अमेंडमेंट 2019 ने किया तो यह आपका जो हो गया सिटिजिशिप झाललcheck मैंडमेंगें प्रदीप धित्वड़ के किसे अमेंडमें प्रभाव तो महीं आपका भ्रेश पैड़र अमेंडमेंडाव